What's up guys, welcome back to my channel. बहुत बच्चों की डिमांड आ रही थी भैया करा रहे हैं तो पूरा कॉमर्स का सिलेबस साथ में कराएं। बहुत सारे बच्चों ने तो नहीं, लेकिन कोई बच्चों ने ये कहा, कुछ का ये था कि भैया पहले पूरा बिजनेस का सिलेबस खत्म कर दो, फिर पूरा अकाउंट्स खत्म कर दो, फिर इको। लेकिन ज्यादा मेजोरिटी ये कह रही थी भैया साथ में लेके चलते हैं, वरना ऐसे अकाउंट्स रह ही जाएगा या इको रह ही जाएगी, और फिर अगर हम एक बार में सारा बिजनेस अभी कर भी लेंगे तो हमें एंड में फिर हम भूल जाएंगे, रिवीजन में इशू आएगा, बहुत तरह की बातें हुई। तो मेरे को भी ये लगा कि ठीक है, हम कोशिश करते हैं कि हम सारा साथ चलाएं, मतलब दो तीन वीडियो कभी बिजनेस की आ गई, एक दो ECONOMICS की आ गई, एक दो अकाउंट्स की आ गई, आप बोर भी नहीं होगे, बदल बदल के पढ़ते रहोगे, ठीक है। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना ECONOMICS. सीयूईटी का पूरा सिलेबस फॉलो हो रहा है और जामिया मिलिया इस्लामिया का जो बीबीए और बीकॉम का एंट्रेंस है उसका सिलेबस भी इसके अंडर ही आता है। कुछ चैप्टर्स सीयूईटी में एक्स्ट्रा हैं जो कि जामिया के एंट्रेंस में नहीं आएंगे, तो आपको सिलेबस देख के उन चैप्टर्स की वीडियो को इग्नोर कर देना है। जैसे कि अगर आप बात करोगे जामिया के सिलेबस की तो उसमें इंट्रोडक्शन एज सच मेंशन नहीं है, बाकी आपको इंट्रो आना तो चाहिए, माइक्रो ECONOMICS वगैरह का इंट्रो आना तो चाहिए, बट मेंशन नहीं है सिलेबस में, आप स्किप भी कर सकते हो। बट जो भी लोग सीयूईटी के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मस्ट है सारे ही चैप्टर्स पढ़ना जो मैं करा रहा हूँ। बिजनेस और अकाउंट्स के ऑलरेडी चैप्टर्स कुछ हो चुके हैं, बिजनेस के तो इनफैक्ट तीन चैप्टर हो चुके हैं, तो प्लेलिस्ट सेक्शन में चेक कर लीजिएगा, सबको साथ में पढ़ते चलो। पचास एमसीक्यू में हम पूरा का पूरा चैप्टर निपटा रहे हैं। तो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, पूरी प्रिपरेशन में कराऊंगा और सारी अपडेट्स मैं दूंगा, फॉर्म कैसे भरना है, कब फॉर्म आएगा, पूरा सीयूईटी की तैयारी with all the strategy videos मेरे चैनल पर चलता रहता है, तो आपको कुछ मिस मैं नहीं करने दूंगा। पूरा पावर पैक सोल्यूशन आपके लिए हम यहां पर लेकर आते हैं। आज की वीडियो को करेंगे start. Economics is the study of mankind in the ordinary business of life. भाई ये डेफिनेशन किसने दी थी? ये क्वेश्चंस तो बड़े मैंडेटरी हो जाते हैं, कौन कौन सी डेफिनेशंस किसने दी थी, तो बड़े फेमस फेमस लोगों का नाम आपको पता होना चाहिए। ये अल्फ्रेड मार्शल ने कहा था कि economics is the study of mankind in the ordinary business of life. अब मैं थोड़े फास्ट फास्ट करूंगा एमसीक्यूज, आपको कोप अप करना है because time हमारे पास पेपर में पड़ जाता है कम। चलिए, the branch of economics theory that deals with the problem of allocation of resources. Resources का एलोकेशन यानी रिसोर्सेज को जगह जगह लगाना, सही जगह पे उनका यूज करना, इसकी जो प्रॉब्लम होती है रिसोर्सेज के एलोकेशन में, उस उससे स्टडी करने वाली जो ब्रांच है ECONOMICS की वो कौन सी है? वो माइक्रो ECONOMICS है, मैक्रो ECONOMICS है, इकोनोमेट्रिक्स है या क्या है? माइक्रो ECONOMICS में इस चीज की स्टडी होती है कि एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज का जो प्रॉब्लम है उसको डील किया जाता है। A study of how increase in the corporate income tax rate will affect the natural unemployment rate is an example of. एक स्टडी जिसमें कॉर्पोरेट इनकम टैक्स बढ़ाने से नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट पे फर्क पड़ रहा है, ये चीज की स्टडी किसमें होती है? मैक्रो ECONOMICS में, डिस्क्रिप्टिव ECONOMICS में, माइक्रो ECONOMICS में या नॉर्मेटिव ECONOMICS में? अगर आप लोगों ने चैप्टर्स नहीं पढ़े हैं बच्चों तो ये एमसीक्यू सीरीज आपके काम बहुत ज्यादा नहीं आ पाएगी, आपको कंफ्यूजन बना रहेगा। पहले वन शॉट्स देख लो, या तो जाकर एक वन शॉट भी काम चल जाएगा, या चैप्टर को डिटेल में पढ़ के आओ।
ये प्रिपरेशन हम सीयूईटी और JAMIA ENTRANCE जैसे एंट्रेंसेस के लिए कर रहे हैं जो कि डायरेक्टली एमसीक्यू बेस्ड तैयारी है। इससे पहले चैप्टर का नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पूछ रहा है कि जो स्टडी है जिसमें बताया जा रहा है कि यार income sorry corporate income tax बढ़ा का रेट बढ़ाने से नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट पे फर्क पड़ेगा, वो किस में होती है? ये स्टडी मैक्रो ECONOMICS में होती है, ठीक है। अच्छा, यहां पर किसी भी तरह कोई टाइपिंग एरर हो, कुछ भी हो, क्योंकि बहुत सारे एमसीक्यूज टाइप करने पड़ते हैं, सब कुछ हम अकेले ही संभाल रहे हैं, बहुत छोटी सी टीम है हमारी, तो आप बता सकते हो कि भैया मुझे यहां पर ये चीज गलत लगी, मैं अगले वीडियो में देख लूंगा। If a point falls inside the production possibility curve, एक पॉइंट जो है वो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के अंदर आता है, what does it indicate? अगर कोई भी पॉइंट जो है वो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के अंदर फॉल कर रहा है तो उससे क्या इंडिकेट होता है कि रिसोर्सेज ओवर यूटिलाइज्ड है, अंडर यूटिलाइज्ड है या अनएम्प्लॉयमेंट है। देखो इससे दोनों ही चीजें हो सकती है। पहली बात तो रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज्ड है, ठीक है, वो तो होएगा because production possibility curve के अंदर पड़ रहा है ना वो, मतलब अंडर यूटिलाइज्ड है। और एक और चीज भी ये सिंप्लीफाई करता है कि अनएम्प्लॉयमेंट है आपकी इकोनॉमी में, मतलब उस तरह की एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं हो रहा है। Next question, in which type of economy do consumers and producers make their choices based on the market forces of demand and supply? Market forces of demand and supply की बात हो रही है, आपको आंसर अपने आप समझ में आ जाना चाहिए कि ये मार्केट इकोनॉमी है, ओपन इकोनॉमी है या कंट्रोल्ड है या कमांड है या मार्केट इकोनॉमी है, तो market economy is the right answer. Under a free economy prices are, free economy में प्राइजेस को कौन कंट्रोल करता है? रेगुलेटेड होते हैं प्राइजेस या determined through free interplay of demand and supply, demand and supply की फोर्सेस कंट्रोल करती हैं, या पार्टी रेगुलेटेड होता है कि जो दोनों पार्टीज हैं वो रेगुलेट करती हैं। तो फ्री इकोनॉमी का मतलब ही यही है कि यहाँ पर डिमांड सप्लाई का जो भी प्रेशर रहेगा, जितना सप्लाई आ रहा है या फिर जितना डिमांड है उस हिसाब से प्राइसेस ऊपर नीचे होते रहते हैं, तभी से फ्री इकोनॉमी कहा जाता है कि कोई बंदा कंट्रोल नहीं कर रहा है प्राइस को, कौन कंट्रोल कर रहा है? डिमांड एंड सप्लाई कंट्रोल कर रही है। Which of the following falls under micro economics? इनमें से क्या है जो माइक्रो ECONOMICS के अंदर फॉल करता है? National income, general price level, factor pricing या national saving and investments. Factor pricing जो है वो माइक्रो ECONOMICS के अंदर आता है, बाकी चीजें नहीं आ रही हैं। Next question, which of the following, एक सेकेंड बच्चों, हाँ, in a free market economy when consumers increase their purchase of a good, अगर किसी फ्री मार्केट इकोनॉमी है, पहली कंडीशन तो ये है, कंज्यूमर ने अपना परचेज ऑफ अ गुड बढ़ा दिया and the level of dash exceeds dash then prices tend to rise. अगर मान लो लोगों ने किसी चीज को खरीदने का अपना परचेज जो पावर है वो बढ़ा ली, ज्यादा परचेज कर रहे हैं, तो किस चीज का लेवल बढ़ेगा जिसकी वजह से मतलब किस चीज का लेवल किससे ऊपर चला जाएगा ताकि प्राइस बढ़ जाए, मतलब डिमांड सप्लाई से ज्यादा हो जाएगी या सप्लाई डिमांड से ज्यादा हो जाएगी। अब बंदों ने ज्यादा परचेज करना शुरू कर दिया, मतलब वो लोग डिमांड ज्यादा कर रहे हैं ना, सीधी बात है। देखो दिमाग लगाओ, कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, ECONOMICS मुश्किल नहीं, कंफ्यूजिंग हो सकती है। इनने बोला फ्री इकोनॉमी है, कंज्यूमर क्या कर रहा है, गुड्स को परचेज कर रहा है, बहुत ज्यादा अपना इंक्रीज कर रहा है परचेजिंग को, ठीक है। तो उससे किस चीज का लेवल किसको एक्सीड कर जाएगा जिसकी वजह से प्राइस टेंड टू राइज, मतलब क्या बढ़ जाएगा किससे, डिमांड बढ़ जाएगा सप्लाई से, या सप्लाई बढ़ जाएगा डिमांड से, या प्राइसेस बढ़ जाएंगी। इस सबसे तो मतलब होता नहीं है। फ्री इकोनॉमी में दो ही चीजें होती हैं, डिमांड और सप्लाई। तो ऑब्वियस सी बात है, मार्केट में ज्यादा कंज्यूमर्स चीजें खरीद रहे हैं तो डिमांड उन्हें बढ़ा दी, वो तो और सामान मांगेंगे, और लाओ और लाओ, तो उसकी वजह से सप्लाई कम हो जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली सामान ज्यादा बिक गया तो डिमांड बढ़ गई, सप्लाई बढ़ जाएगी कम, इसकी वजह से प्राइस जाते हैं बढ़। चैप्टर पढ़ा हुआ होगा तो बड़ा ईजी लग रहा होगा। Under inductive method the logic proceeds from, inductive method के अंदर जो लॉजिक होता है वो कहां से शुरू होता है, general to particulars, particulars to general, या both one and two. Particulars to general, यहां पर पर्टिकुलर इंटरेस्ट पहले आता है फिर जनरल इंटरेस्ट आता है। Next question, according to Robbins means are, Robbins के हिसाब से मींस क्या होता है? Means are scarce, means are unlimited, means are undefined, या all of these. Means are scarce, जो मींस हैं, चीजें हैं, वो स्कार्स हैं, कम हैं, यानी बहुत रेयर हैं। Which of the following are central problems of the economy, इनमें से कौन सी सेंट्रल प्रॉब्लम्स है? ये क्वेश्चन इसलिए बनाया गया ताकि आपको पता चल जाए कि सेंट्रल प्रॉब्लम्स क्या होती है, what to produce, how to produce and for whom to produce. इन तीन ही प्रॉब्लम को अगर आपने एड्रेस कर लिया आपका बिजनेस चल जाएगा, आप अपने मार्केट में रॉक कर जाओगे। तो ये बेसिकली आपको बताने के लिए था ये क्वेश्चन, इसका answer all of the above है, ये तीनों ही वो सेंट्रल प्रॉब्लम्स है। Next question, the production possibility frontier P P F refers to a curve that shows various alternative combinations of। आप लोग ना पैसे काम किया करो, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन खुद पढ़ा करो, because मेरे पढ़ाने और एक्सप्लेन करने के अगर आपको खुद से नहीं आएगा तब तो चलो आपको जरूरत है, वरना पेपर में तो आपको कोई एक्सप्लेन नहीं करेगा ना, आपको खुद ही करना है। तो पॉज करके क्वेश्चन खुद पढ़ा करो, आंसर कर दिया करो, फिर देखा करो मैंने क्या आंसर दिया आगे बढ़ बढ़ के, ठीक है। तो क्वेश्चन है the production possibility frontier यानी पीपीएफ जो है वो रिफर करता है एक ऐसे कर्व्स को जो दिखाता है various alternative combinations of what, combinations of dash लगाया हुआ है, मतलब पीपीएफ जो है वो किसके वेरियस कॉम्बिनेशंस को दिखाता है that can be produced with efficient utilization of the given resource and technology. ये तो आगे की लाइन से मतलब नहीं है। पीपीएफ कर्व कितने गुड्स uh, के वेरियस कॉम्बिनेशंस को दिखाता है? ऑब्वियसली दो गुड्स के। जिन लोगों ने पढ़ा हुआ है उनके लिए ये मक्खन क्वेश्चन था। आगे बढ़ जाते हैं। चैप्टर पढ़ना बहुत जरूरी है, बार बार कहूंगा, सिर्फ एमसीक्यू करके आप टॉप नहीं कर पाओगे, आपको आ जाएंगे यहाँ से क्वेश्चन उठ के आ जाएंगे, आप कर दोगे सॉल्व, लेकिन आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाओगे थोड़ा मुश्किल आता है। लेकिन ECONOMICS में हंड्रेड परसेंट स्कोर करना जरूरी है because बच्चे बहुत स्कोर करते हैं इसमें full full number.
The subject matter of economics is subdivided into, the subject matter of economics, जो economics का subject matter है वो उसे किस किस चीज में divide किया गया है? इन दोनों में divide किया गया है, micro economics और macro economics। जो main economics की पढ़ाई है, subject है, उसे दो चीजों में divide किया गया है, एक micro में और एक macro में, main subject जो है। The degree of inequality of income, the degree of inequality of income is low in which type of economy? जो डिग्री है इनइक्वालिटी ऑफ इनकम, यानी किसी के पास ज्यादा है किसी के पास कम है, वो जो है वो किस इकोनॉमी में कम होती है? वो होती है सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी। देखो मार्केट इकोनॉमी में तो क्या है, डिमांड एंड सप्लाई कंट्रोल कर रहा है, जो कि हमारे इंडिया में है भी मार्केट इकोनॉमी। तो उसमें तुम देख सकते हो कहीं पे इनकम ज्यादा है, कहीं किसी का पैसा ज्यादा है, कहीं किसी पे कम है, तो यहाँ पर तो हाई हो जाती है इनकम इनक्वालिटी। बट जो सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमीज होती है ना, उनमें इनकम इनक्वालिटी कंपेरेटिवली बड़ी लेसर होती है। Next question, in which type of economy factors of production are publicly owned? इन इनमें से कौन सी इकोनॉमी के टाइप में जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उसे पब्लिकली ओन किया जाता है, यानी पब्लिक सेक्टर ओन करता है। सेंट्रली प्लान्ड लिखा है ना, सेंट्रल ने प्लान किया। अब सेंट्रली प्लान्ड है तभी तो पब्लिकली ओन्ड है। पब्लिक का मतलब यहाँ से लोगों नहीं होता, पब्लिक का मतलब यहाँ लोगों से नहीं होता है, पब्लिक is आपकी गवर्नमेंट समझ लीजिए। The main motive of which type of economy is profit making? Main motive of, इनमें से कौन सी इकोनॉमी का मेन मोटिव प्रॉफिट मेकिंग होता है? मार्केट इकोनॉमी, तभी तो डिमांड एंड सप्लाई के बेस पे चलती है। जो इकोनॉमी का मतलब सिर्फ ये है कि डिमांड पूरी करनी है, पूरी सप्लाई देनी है, वो प्रॉफिट कमाने के लिए काम कर रहा है ना। सेंट्रली प्लान तो गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है, गवर्नमेंट प्रॉफिट नहीं कमाती, वो तो भला करने की कोशिश कर रही होती है। In which type of economy the main role is played by the government? यार ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सेंट्रली प्लान, सेंट्रल का मतलब ही है ना यार। Next question, in which type of economy the main role is played by the private players? Market economy. मैं आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए हैं सब, आपको एक भी एमसीक्यू उठ के आएगा आपको निकल जाएगा आराम से। आपको पीवाईक्यूज भी करने चाहिए वैसे, या मैं ही कराऊंगा, आप क्या, चलो छोड़ो मैं कराता हूँ। मैं आपको ये सारी सीरीज खत्म करने के बाद मॉक टेस्ट देने वाला था, पर मैं उसकी जगह पहले पीवाईक्यूज करा दूंगा, फिर मॉक टेस्ट प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। सॉरी माइक हिला तो नहीं, आवाज ना खराब हो गई। Dash refers to the analysis, dash refer करता है एनालिसिस को in which we study what is or how an economic problem is solved. Economic problem क्या है और उसे कैसे सॉल्व किया जाता है, by analysing various factual statements and mechanism. बहुत सारे फैक्ट्स को और मैकेनिज्म को स्टडी करके एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम को समझा जाता है कि वो क्या है और उसे कैसे सॉल्व करना है। ये चीज किस चीज को रिफर कर रही है? Positive economic analysis, normative economic analysis. ये चीज रिफर कर रही है पॉजिटिव इकोनॉमिक एनालिसिस को। Next question, dash to the analysis in which we study whether a particular mechanism is desirable or not. Dash मतलब पॉजिटिव इकोनॉमिक एनालिसिस या normative economic analysis is the analysis in which we study whether a particular mechanism is desirable or not. मतलब एक पर्टिकुलर मैकेनिज्म हमें चाहिए कि नहीं चाहिए, इसकी स्टडी कहां करी जाती है? इसकी स्टडी की जाती है नॉर्मेटिव इकोनॉमिक एनालिसिस में।
What is another name of opportunity cost? Opportunity cost को इकोनॉमिक कॉस्ट भी कहा जाता है, सबको पता होना चाहिए। Next question, the primary assumption about resources while drawing of P P C is, जो प्राइमरी अजम्पशन है about resources while drawing of P P C, P P C क्या है, फुल फॉर्म टाइप करो, अभी थोड़ी देर पहले बताया था वैसे तो पिछले क्वेश्चन में जिन्हें ध्यान से सुना है, बट जिन्हें नहीं सुना है थोड़ा सा पीछे जाइए, और जिन्हें पता है कमेंट में अभी लिख दो। पीपीसी का जो प्राइमरी अजम्पशन अबाउट रिसोर्सेज है वो uh, क्या है? Resources are limited, resources depend on the kind of products produced, resources can be put to a particular use, resources are constant and given. Resources are constant, resources तो कांस्टेंट है और गिवन होते हैं, मतलब दिए हुए होते हैं। रिसोर्सेज एक कांस्टेंट है, वो आपके पास होंगे हमेशा, मिलते ही रहेंगे आपको। Which of the problem arise while harvesting the given or available resources? इनमें से कौन सी प्रॉब्लम आती है जब आप किसी भी रिसोर्स को हार्वेस्ट कर रहे होते हो, ठीक है। How to produce आती है, what to produce आती है, या फिर फॉर हुम टू प्रोड्यूस आती है। तो how to produce आती है जब आप कोई भी रिसोर्स, अवेलेबल रिसोर्स को हार्वेस्ट यानी उसे बनाने जाते हो, उसको रिसोर्स का यूज करने जाते हो, तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आएगा ना, how to produce, भाई कैसे प्रोडक्शन करें। Which of the following are the assumptions of P P C? P P C word बार बार आ रहा है, फुल फॉर्म आपको बतानी पड़ेगी। Resources are used to produce one or both of only two goods. P P C के बारे में अभी हमने जस्ट पहले कुछ देर पहले पढ़ा था एक टू गुड्स वाला आंसर, आपको उससे भी थोड़ा हिंट मिलेगा इस आंसर के लिए। तो रिसोर्सेज जो यूज होते हैं वो प्रोड्यूस यूज करे जाते हैं प्रोड्यूस करने के लिए one or both of only two goods, ठीक है। या फिर the quantities of the resources do not change, resources की क्वांटिटी नहीं बदलती है इसमें, या technology and production techniques do not change, या फिर टेक्नोलॉजी और प्रोडक्शन टेक्निक नहीं बदलती है। तो ये सब कुछ ही एक सारे ही अजम्पशंस लिए जाते हैं जब पीपीसी कर्व बनाया जाता है। देखो मैं बहुत से क्वेश्चन इस तरह के रखता हूं जिनमें आपको वो सारे पॉइंट्स आप पढ़ सको, सारे पॉइंट्स कवर हो सके जो कि एक्चुअली में क्वेश्चन में यूज होने वाले हैं। तो ये इसके थ्रू हमने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए कि भाई पीपीसी के अजम्पशंस क्या है। ये तीनों अजम्पशन लिए जाते हैं। कोई भी कर्व बनाने से पहले आप बहुत सारे अजम्पशंस लेते हो, तो ये तीनों अजम्पशन पीपीसी में लिए जाते हैं, याद कर लीजिए। Next question, what would cause a point to fall inside of the P P C? किस कारण से एक पॉइंट जो है वो पीपीसी के अंदर पड़ जाता है? हमने अभी कुछ देर पहले एक क्वेश्चन में पढ़ा है यार कि उसमें उसमें क्या होता है। अब अगर कोई बंदा ये समझ गया कि उसमें क्या होता है कि हाँ भाई अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, अंडर यूटिलाइज है रिसोर्सेज, तो उससे हो क्या रहा है, उससे रिसेशन पड़ रहा है, रिसेशन आ रहा है कि हाँ भाई अनएम्प्लॉयमेंट है, लोगों के पास जॉब नहीं है, रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज्ड है, तो रिसेशन पड़ रहा है। Next question, consider the following statements, और इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है आपको यह बताना है। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, शायद जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर कुछ लोगों को यहां दिख जाएगा, बट नहीं समझे तो कोई बात नहीं। Production possibility curve is convex towards the main point. Production possibility curve जो होता है वो कन्वेक्स शेप में होता है मेन पॉइंट की तरफ। Central problem in the capitalist economy is solved by price mechanism. जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है जिसमें कैपिटलिस्ट मेथड यूज किया जाता है वो प्राइस मैकेनिज्म से सॉल्व हो जाती है। तो इसमें सिर्फ पहला स्टेटमेंट सही है कि जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व होता है वो कॉन्वेक्स होता है टुवर्ड्स the main point, यानी उसका कॉन्वेक्स शेप होता है towards the main point. Convex shape I hope कि आप सबको पता होगा क्या होता है। कॉन्केव कॉन्वेक्स पढ़ा है ना, कॉन्केव जिसमें गुफा के अंदर आप घुस रहे होते हो, कॉन्केव जिसमें आप गुफा की दूसरी साइड खड़े होते हो। मतलब ये मेरा तरीका था याद करने का। और सेकेंड लाइन इसमें गलत दी हुई है। Next, consider the following statements. Macroeconomics is the study of the problems of unemployment, price inflation, et cetera. जो माइक्रो ECONOMICS है वो स्टडी है of the problems of unemployment, price inflation, inflation etcetera. ठीक है, ये इनने पहली स्टेटमेंट दे दी, बताने दोनों में से कौन सही है यार। इन सोशलिज्म, जो सोशलिज्म होता है, I hope आपको पता होगा, the feeling of socialism is basically social economy. The feeling of personal profit in prominent is is prominent होगा ना, the feeling of personal profit is prominent. हाँ, सोशलिज्म में पर्सनल प्रॉफिट हमारा प्रोमिनेंट गोल होता है। ये तो देखो नाम है सोशलिज्म और बात हो रही है पर्सनल प्रॉफिट की, तो क्या ये सही हो सकता है? नहीं सही हो सकता ना। सोशलिज्म में सोसाइटी के बेनिफिट की बात होती है, पर्सनल प्रॉफिट की बात नहीं होती है। नाम में ही पता चल रहा है, बड़ा सिंपल था। और पहला स्टेटमेंट यहां भी सही है कि micro economics is the study of problems, unemployment, price inflation etcetera. Next question, match the following. अच्छा, इन मैच the following मेरे पास दो तीन क्वेश्चन हैं, एक आपको होमवर्क दूंगा, देखता हूँ। तो मैच the following करना है बच्चों आपको। नॉर्मेटिव ECONOMICS में क्या होता है? It is suggestive in nature, selection of goods and services to be produced, cotton industry या discovery of new natural resources. देखो इसका मैं आपको दिखा देता हूँ। ए का है फर्स्ट, यानी नॉर्मेटिव ECONOMICS का क्या होगा? It is suggestive in nature. B का है थ्री, यानी माइक्रो ECONOMICS का क्या है? कॉटन इंडस्ट्री माइक्रो ECONOMICS में आती है। थर्ड का क्या है? सी का फोर है, ग्रोथ ऑफ रिसोर्सेज जो है, discovery of new natural resources, यानी अगर आपने नए नए नेचुरल रिसोर्स को ढूंढा तो आपके रिसोर्सेज का ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ बढ़ रहा है, रिसोर्सेज बढ़ रहा है। What to produce के बाद क्या आएगा? Selection of goods and services to be produce. आप सिलेक्ट करते हो कि आपको कौन से गुड्स को प्रोड्यूस करना है, वही तो what to produce हुआ कि मुझे क्या प्रोड्यूस करना है, मैं पहले उन्हें सिलेक्ट करूंगा। तो चारों ही ऑप्शन के आपको आंसर्स मैंने दिखा दिए। ये आपका एक और मैच the following आ गया। अब रुको, मैं आपको एक होमवर्क देता हूँ अभी अभी। देखो क्वेश्चन पहले ये देख लिया, ये क्वेश्चन देख लिया ना अच्छे से, तो वो जो क्वेश्चन था वो आपका होमवर्क है, वो आपने करके बताना है कि भैया ए का क्या होगा, बी का क्या होगा। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये है आपका, आ, इसमें भी वही चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। एक सेकेंड, सिस्टम ही हैंग हो गया क्या? क्या हो गया? हेलो हेलो, एक सेकेंड बच्चों, कुछ यहाँ पे इशू है, चलो कोई बात नहीं। एक मैंने आपको करा दिया, एक को मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया है। या फिर सुनो, होमवर्क के तौर पे आप लोग ये वाला करना, इसका ले लो स्क्रीनशॉट, मैं आपको अभी वो वाला करा देता हूँ, ठीक है। ये मैं आपको करा देता हूँ प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर वाला, वो जो है दूसरा वाला कौन सा है, स्क्रीनशॉट ले लिया। ये आपका नहीं ये नहीं, ये हाँ स्क्रीनशॉट ले लो। ये वाला आपका होमवर्क है, इसको मैं अभी नहीं कराऊंगा, और जो मैं अभी आपको करा दे रहा हूं वो वाला ये है। आ जाओ, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर। अब ये इस क्वेश्चन में बड़ा ध्यान रखना है कि आपको मैच the following करते हुए नॉलेज बड़ी होनी चाहिए। अगर आपको चारों चीजों की नॉलेज नहीं है तो आपको कम से कम किसी दो की नॉलेज होनी चाहिए कि आप बाकियों को मैच कर सको। तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर का क्या होगा? ट्रांसफॉर्मेशन कर्व। ट्रांसफॉर्मेशन कर्व में पी पी एफ आपको मिल जाता है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है? Problem concerning with allocation of resources to different users, यानी बी का है फर्स्ट। नीचे आपको आंसर दिख रहा होगा इसमें, बी का है फर्स्ट। इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है? Problem concerning with allocation of resources to different uses. Third क्या है? सी का क्या है? पॉजिटिव ECONOMICS कौन सी होती है? It is not suggestive in nature. अभी हमने पीछे पढ़ी थी सजेस्टिव इन नेचर कौन सी होती है। आप लोगों को कमेंट करके जरूर बताते रहना कि आपको आ, ये चीज आपने याद करी है, इस वीडियो से आपको नहीं पता चली तो वो लिख दो ताकि आपको याद हो जाए, और बाकी लोगों से लाइक करेंगे आपको रिविजन हो जाएगा, आपको बार बार वो कमेंट दिखाता रहेगा। तो यहाँ पे आपने याद किया पॉजिटिव ECONOMICS क्या है? Not suggestive in nature. तो सजेस्टिव इन नेचर कौन सी होती है आप बताएंगे। डी क्या है? Normative economic analysis. Normative economic analysis जो है वो डील करता है with the things as they ought to be, उन चीजों के साथ वो वैसे डील करता है जैसे उनके साथ होना चाहिए या फिर जैसे वो होते हैं। तो आपको इस तरह से कुछ मैच the following questions देखने को मिलेंगे जिन्हें आपने करके दिखाना है। आपको एक और प्रैक्टिस क्वेश्चन दूं क्या? एक तो मैंने दिया है ना, एक रुक जाओ, मेरे पास थे तो बड़े सारे यार। यहाँ पर एक ये क्वेश्चन, ये भी आप लोग को करना है, ठीक है। दो मैंने आपको दो मैच the following दिए, इन दोनों के आंसर आपको ऐसे में ही, ए का वन है, बी का थ्री है, सी का फोर है, डी का टू है, आपको इस तरीके से मुझे बताना है, ठीक है। मैंने ए बोल दिया, ए इसका आंसर है नहीं वैसे, देख लेना। तो आप लोग को बताना है दोनों ही एमसीक्यूज के आंसर, दोनों ही मैच the following के आंसर्स क्या रहेंगे, तो आपके लिए रहता है। अब हम आते हैं थोड़े से एक, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है इस तरह के question, assertion and reasoning, but still आ रहा है तो पढ़ लो। अब यहां पर आपको बताना है असर्शन सही है और उसका रीजन भी सही है या क्या है। Micro economics is also known as income and income and employment theory, सही लग रहा है पढ़ के तो। Macro economics aims to determine income and employment level of the economy, um, ये भी ठीक लग रहा है मेरे हिसाब से। असर्शन भी ठीक है और उसका रीजन भी ठीक है, because जो मैक्रो ECONOMICS होता है उसका एम तो ये होता है ना कि income and employment level of the company को डिटरमाइन किया जाए। मेरे हिसाब से असर्शन भी ठीक है और उसका रीजन भी ठीक है, क्योंकि असर्शन में एम्प्लॉयमेंट और इनकम की बात हुई, थ्योरी की बात हुई है, उसी थ्योरी के एक्सप्लेनेशन रीजन में, I guess दोनों ठीक है। Positive economics avoids reason economic value judgments. अभी हम चेक करेंगे आंसर्स इसके और थोड़ा देख लेते हैं क्वेश्चंस को। पॉजिटिव ECONOMICS अवॉइड्स, आप लोग खुद भी करते रहिए। Positive economics avoids economic value judgement. जो पॉजिटिव ECONOMICS होती है वो अवॉइड करती है इकोनॉमिक वैल्यू जजमेंट को। Positive statements can be verified as true और false by comparing with actual data. हाँ देखो पहली लाइन तो इसकी ठीक है, I guess reason भी इसका करेक्ट रहेगा, एक बार देखें क्या।
हाँ देखो थर्टी टू का है वन, यानी असर्शन रीजन बोथ करेक्ट है, हम लोग सही थे, मतलब असर्शन सीधी बात है ना, इनकम एम्प्लॉयमेंट थ्योरी की बात हुई है और नीचे क्या कर रहा है वही income employment level of economy को डिस्क्राइब भी कर दिया कि उसको डिटरमाइन करता है ये। इसमें देखो positive economics avoid economic value judgments, हाँ, और positive statements can be verified as true और फॉल्स। अब ये अवॉइड कर रहा है वैल्यू जजमेंट को, तो वहां पर एक्सप्लेनेशन भी यही है कि हाँ भाई वो वेरीफाई हो सकता है बाय ट्रू और false by comparing with actual data, तो रीजन असर्शन ठीक है। थर्टी फोर का बी है, क्या है, असर्शन सही है और रीजन भी सही है, बट वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, दोनों अलग अलग बातें हैं। मतलब micro economics is the study of an individual unit of commodity, micro economics में आप एक कमोडिटी की स्टडी करते हो, पूरे एज अ होल की स्टडी नहीं करते हो, ठीक है, ये तो सही है। The basic tool of micro economics and are demand and supply, दोनों ही बातें सही हैं, लेकिन एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन थोड़ी ना है ये। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लोगों ने थर्टी फोर क्वेश्चंस के करीब अभी तक कर लिए हैं। अब ध्यान रखना लास्ट के पंद्रह क्वेश्चन है, जो लोग यहां तक वीडियो में टिक गए हैं एक बार एक लाइक कर देना और कमेंट में जरूर लिखते जाओ कुछ भी अगर नया सीख रहे हो तो। If the marginal return increases at a diminishing rate the total return, अगर आपका मार्जिनल रिटर्न बढ़ रहा है एक डिमिनिशिंग रेट पे, डिमिनिशिंग रेट मतलब मान लो पहले दो से चार हुआ, चार से छह हुआ, छह से आठ हुआ, आठ से दस हुआ, हर बार दो दो करके बढ़ रहा था, पर अब क्या हुआ दस से ग्यारह हुआ, ग्यारह से साढ़े ग्यारह हुआ, साढ़े ग्यारह से बारह हुआ, मतलब पहले हर बार दो दो करके बढ़ रहा था, अब एक बढ़ा फिर आधा बढ़ा, पॉइंट टू फाइव बढ़ा, मतलब अब भी बढ़ रहा है पर अब रेट बढ़ने का कम हो गया, मतलब it is increasing but at a diminishing rate. तो आपका जो टोटल रिटर्न है वो क्या हो जाएगा, वो आपका डिक्रीज हो जाएगा और उनका इंक्रीज हो जाएगा। चलो next question, the law of increasing returns means, जो लॉ ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न है वो क्या मीन करता है, increasing cost, decreasing cost, increasing production या इंक्रीजिंग इनकम। इसमें decreasing cost, law of increasing return, return ज्यादा कब आएंगे यार, देखो इंक्रीजिंग वर्ड पढ़ के इंक्रीजिंग पे आंसर पे लगाने वाली गलती मत करना। रिटर्न्स कब आपकी इंक्रीज होंगे, जब आपकी कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। From the national point of view, which of the following indicates micro approach? National point of view से, यानी नेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, which of the following indicates micro approach? इनमें से क्या माइक्रो अप्रोच को इंडिकेट करता है? Per capita income in India, study of sales of Tisco, inflation Tisco, inflation in India, educated unemployment in India. तो study of sales of Tisco, study of sales of Tisco from the national point of view, इनमें से क्या इंडिकेट करता है माइक्रो अप्रोच को? Study of sales of Tisco. एक चीज की बात हो रही है ना यहाँ पे, तो सिंगल प्रोडक्ट की या सिंगल गुड की बात हो तो वैसे भी माइक्रो आ जाता है वहां पर अपने आप।
The value the value of a commodity expressed in terms of money is known as, अगर किसी वैल्यू किसी कमोडिटी की वैल्यू को मनी के टर्म में अगर बताया जाता है तो उसको उसकी क्या कहते हैं, प्राइस कहते हैं, प्राइस, ठीक है। Next question, micro economics is also called, ये सिंपल क्वेश्चन है, price theory. Next question, demand in economics means, demand के को क्या कहते हैं, demand backed by purchasing power. अगर ECONOMICS में डिमांड की बात की गई तो तभी डिमांड डिमांड मानी जाएगी जब आपके पास परचेजिंग पावर भी हो। आप डिमांड ऐसे बच्चों की तरह घर बैठ के नहीं, बाबा मुझे खिलौना चाहिए, वो वाली डिमांड की बात ECONOMICS में नहीं होती। ECONOMICS में डिमांड तभी मानी जाती है जब आपके पास खरीदने की ताकत भी हो, तभी आप डिमांड रेज कर सकते हो। Next question, last ten question guys, very good. अगर आप यहां तक आ गए हैं, if you are like come till this end of the video, congratulations, अपने आप को एक थम्स अप कमेंट बॉक्स में जरूर देना। Which of the following is not an economic problem? अच्छा, एंड में अपना स्कोर लिखना, पचास में से कितना स्कोर बन रहा है। मैं स्कोर सबके चेक करता हूँ, लाइक भी करता हूँ, बच्चों ने नोटिस किया होगा। Which of the following is not an economic problem, इनमें से क्या इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं है? तो ये सारी ही इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स है सिवाय फोर्थ वाले के। Deciding between different ways of spending leisure time, यानी खाली समय कैसे बिताया जाए, ये कोई इकोनॉमिक प्रॉब्लम तो नहीं है, है ना। बाकी सारी चीजें इकोनॉमिक है, लेकिन ये इकोनॉमिक नहीं है कि भाई कैसे कैसे मैं अपना खाली समय बिताऊं। From the national point of view, which of the following indicates micro approach? Micro approach कौन करता है? मैंने अभी सिखाया कि अगर आप किसी सिंगल गुड वगैरह पे ध्यान दो तो वो माइक्रो अप्रोच हो जाता है। तो अब पहले टिस्को की बात हुई थी कि हमने सिर्फ टिस्को पे ध्यान देना, तो माइक्रो अप्रोच हो गई। अब बात हो रही है कि भाई study of sales of mobile phones by B S N L, यानी अगर आपने सिर्फ बी एस एन एल पे ध्यान दिया तो आपने एक माइक्रो अप्रोच की तरफ ध्यान दिया, आपने एक प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान दिया। Price mechanism is a feature of, कौन सी uh, इकोनॉमी का फीचर होता है प्राइस मैकेनिज्म? हमने अभी स्टार्ट में पढ़ा था कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को प्राइस मैकेनिज्म कंट्रोल करता है, वो उसका एक फीचर है, उसका फीचर है वो एक। Which one of the following represents the savings of the private corporate sector? इनमें से क्या चीज प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर की सेविंग्स को रिप्रेजेंट करता है? Dividend paid to share holder, total profits of a company, undistributed profit या excess of income and expenditure. मैंने पहले ही बोला था, मेरे पढ़ने के तरीके से आप आंसर जज कर सकते हो कि क्या है। आंसर के वक्त मेरा <laughs> पढ़ने का तरीका अपने आप बदल जाता है। तो इनमें से क्या रिप्रेजेंट करता है सेविंग्स को? अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ही आपकी सेविंग है, जो प्रॉफिट नहीं बांटा वो बच गया ना। The consumer is compare to a king under, consumer को किंग माना जाता है किसमें? कैपिटलिज्म में। कैपिटलिज्म में कंज्यूमर ही राजा है। Next question, match the following. Primary sector में क्या आता है, सेकेंडरी? इतना सिंपल बेसिक क्वेश्चन है, बट ये हर साल आ जाता है, हर एंट्रेंस में ये एक बेसिक क्वेश्चन आता ही आता है, तो इसको जरूर कर लेना, ये बेसिक में गलती नहीं होनी चाहिए। प्राइमरी में एग्रीकल्चर, सेकेंडरी में आपका शू फैक्ट्री, टर्शरी में कंसल्टेंसी, आपको बेसिक थोड़ी चीजें पता भी होनी चाहिए। तो चलते हैं आगे।
Which among the following is an example of micro economic variable? इनमें से कौन सा माइक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल का एक एग्जाम्पल है? तो ये सारे ही एग्जाम्पल्स नहीं है, बस एक कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम जो है वो आपका माइक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल का एग्जाम्पल है। Next question, courier services comes under which sector? Obviously ये कोई प्राइमरी नहीं है, कुछ उपजाते नहीं है ये लोग, सेकेंडरी भी नहीं है। अच्छा नहीं, कोरियर सर्विसेज में अच्छा हाँ मैन्युफैक्चर भी कुछ नहीं कर रहे हैं, कुछ बना थोड़ी रहे हैं, सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं, तो टर्शरी में आएगा, सही है, sorry sorry. Weaving of clothes by using cotton fibre, cotton fibre को यूज करके क्लोथ्स बनाए गए, बना रहे हैं, मैन्युफैक्चर हो रहा है, तो सेकेंडरी में आएगा। Real estate comes under which sector? Real estate किस में आता है? टर्शरी में, क्योंकि कुछ बना नहीं रहे हैं, ना प्राइमरी है, ना रॉ मटेरियल से कुछ हो रहा है, ना कुछ फिनिश गुड्स बना रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा है। रियल एस्टेट में सिर्फ खरीद बेच हो रही है, ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, तो टर्शरी में आएगा। आज का वीडियो खत्म, अगले वीडियो के लिए तैयार रहिएगा। अब हम पढ़ेंगे कंज्यूमर बिहेवियर एंड डिमांड। ये भी शायद जामिया के सिलेबस में नहीं है, बट सीयूईटी के सिलेबस में तो जरूर है। और आप लोग जो लोग जामिया के बीबीए बीकॉम की तैयारी कर रहे हैं, वो सेफ्टी के लिए, बैकअप के लिए सीयूईटी में भी कॉमर्स के सब्जेक्ट्स का एंट्रेंस जरूर दीजिएगा। आपके पास एक बैकअप क्रिएट हो जाता है बहुत अच्छा, because आप वही पढ़ाई यहाँ कर रहे हो, उसी पढ़ाई से मान लो दिल्ली यूनिवर्सिटी का नॉर्थ कैंपस मिलता है तो उसके लिए भी आपको जाना चाहिए, बीकॉम ऑनर्स वगैरह करना जाना चाहिए, तो जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, एक लाइक से आपका कुछ नहीं जाएगा, बस वहाँ टच करना है, लेकिन वीडियो को रीच मिलती है तो हमारी मेहनत को थोड़ा अप्लॉज मिलता है और हम अगली और मेहनत आपके लिए करते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस। होमवर्क जो दिया है वो कर लीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा answers. Okay, thank you so much for coming to the video and watching it till the end. Bye bye, मिलते हैं अगली वीडियो में।